हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपका laptop या कंप्यूटर चोरी हो जाता है तो आप उसको कैसे फाइंड कर सकते हैं। उसके साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ, अगर आपको ये हमेशा डर रहता है कि आपका laptop या कंप्यूटर चोरी हो सकता है तो आप उसके अंदर क्या सेटिंग करके रखेंगे कि उसके चोरी होने के बाद आपको वो डिवाइस आसानी से मिल जाए। तो दोस्तों इस वीडियो के साथ बने रहिए, मैं आपको यही सब जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ आप इस पेज तक पहुँचेंगे कैसे, उसके बाद इसके अंदर कौन कौन सी सेटिंग करनी है मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं सबसे पहले इन सबको कट कर देता हूँ। दोस्तों find my device वाले पेज तक पहुँचने के लिए अब यहाँ स्टार्ट पे आ जाइए। स्टार्ट पे आने के बाद यहाँ से आप दोस्तों सेटिंग के ऊपर चले जाइएगा। ये देखिए सेटिंग वाला ऑप्शन है, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। दोस्तों सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे अपडेट एंड सिक्योरिटी इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखिए नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको find my device वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों find my device वाले ऑप्शन के ऊपर आपको जितने ऑप्शन दिख रहे हैं, मैंने इनके ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बनाया है, अगर आप उनको भी देखना चाहते हैं तो देख लीजिएगा। इस वीडियो में मैं find my device option को ही कवर करूँगा। तो चलिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करूँगा देखिए राइट साइड में एक ऐसा पेज आ गया। तो दोस्तों अगर आपको अपने डिवाइस को चोरी होने से बचाना है, अगर आप उसके लोकेशन अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पे हमेशा अपलोड करना चाहते हैं तो ये देखिए ये चेंज वाला बटन दिया होगा, इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे देखिए ये ऑन ऑफ का एक बटन दे देगा। तो दोस्तों अगर ये बटन आपका ऑन होगा तो आप अपने डिवाइस के अंदर जिस भी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन करके रखेंगे तो दोस्तों उस अकाउंट में आपके डिवाइस की लोकेशन हमेशा जाती रहेगी। यानी सबसे पहले दोस्तों आपको अपने कंप्यूटर पे या laptop में माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन करके रखना है। जिस तरह दोस्तों हम अपने मोबाइल में जीमेल अकाउंट से लॉगिन करके रखते हैं, उसी तरह दोस्तों हम अपने कंप्यूटर पे या laptop पे भी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन करके रख सकते हैं। उसके बाद उसका जो सर्विसेज है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनाना सीख लीजिए, क्योंकि जब तक दोस्तों आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनाना नहीं आएगा आपके डिवाइस में वो लॉगिन नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप जीमेल अकाउंट से लॉगिन करने की कोशिश करेंगे अपने डिवाइस के अंदर तो वो लॉगिन नहीं होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको जीमेल आईडी की मदद से एक माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनाना पड़ता है। तो दोस्तों वो कैसे बनाया जाता है मैंने बहुत पहले एक वीडियो में बना दिया था। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दोस्तों आपको उसका link दे दूंगा कि आप जीमेल आईडी से माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट कैसे बना सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए link के ऊपर क्लिक करके देख लीजिएगा कि जीमेल आईडी की मदद से माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को बनाया कैसे जाता है, उसके बाद उसको डिवाइस में लॉगिन कैसे किया जाता है। मान लीजिए दोस्तों आप अपने अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बना लिया, उसके बाद अपने डिवाइस में लॉगिन कैसे करेंगे। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनाने के बाद आपको यहाँ इस वाले पेज पे आ जाना है। इस वाले पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा अकाउंट माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम। तो इस वाले link के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यही वाला पेज देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे साइन इन के ऊपर क्लिक करना है। साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ से आप जिस भी जीमेल अकाउंट की मदद से आपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनाना बनाया होगा उसको यहाँ पे टाइप कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपसे ये पासवर्ड पूछेगा, तो आपने जो भी पासवर्ड दिया होगा यहाँ पे पासवर्ड दे के यहाँ पे साइन इन के ऊपर क्लिक कर दीजिए।
जैसे ही दोस्तों आप साइन इन पे क्लिक करेंगे देखिएगा एक ऐसा पेज आएगा, तो यहाँ पे भी यस कर दीजिएगा। यस करने के बाद दोस्तों ये फिर से लोडिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपको उस वाले पेज पे ले आएगा। तो दोस्तों इस वाले पेज पे देखिए ये आना शुरू हो गया है, जहाँ से आप अपने डिवाइस की लोकेशन को देख सकते हैं। दोस्तों तो इसको लोड होने देते हैं। देखिए दोस्तों ये पूरा पेज लोड हो गया है। यहाँ पे आने के बाद आपको डिवाइस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यही वाला आपको पेज अभी देखिए फिर से रिलोड होगा। डिवाइस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करेंगे अभी देखिए आपके यहाँ पे लोकेशन दिख जाएगी। ये देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे लोकेशन दिख जाएगी। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे लोकेशन नहीं दिख रही है तो आप ये find my device इसके ऊपर क्लिक करेगा तो आपके जो लोकेशन होगी डिवाइस की वो आपको मैप में दिख जाएगी। तो इसको लोड होने देते हैं। ये देखिए दोस्तों मैप में आपकी लोकेशन लोड हो जाएगी, तो आप देख सकते हैं कि आपका डिवाइस कहाँ पर है। तो मैं दोस्तों अब फिर से उसी वाले पेज पे चलता हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। होप आपको ये वीडियो पसंद आया, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको बता दी। फिर भी दोस्तों अगर आपको कुछ और पूछना है, कुछ और जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के द्वारा पूछ सकते हैं, मैं उसका जल्दी से जल्दी रिप्लाई दे दूंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करके जाइएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपका नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।